Welcome to my channel friends. तो आज मैं लेके आया हूँ एक वीडियो नॉर्थ ईस्ट के candidate SBI clerk prelims में। अगर मॉक में आपका थर्टी प्लस या फोर्टी प्लस आ रहा है तो इसको आप क्या करें जो कॉन्फिडेंट रहें और एग्ज़ाम के लिए जाएं। तो इसमें मैं कहना चाहूँगा मॉक में थर्टी मिले फोर्टी मिले वो उतना मैटर नहीं करता है, याद रखना इतना मैटर नहीं करता है। अगर आपको कॉन्फिडेंट लो फील हो रहा है तो ये काम करो, मॉक जो है उसको सबमिट करके ऑफलाइन दो, मतलब मतलब बिना टाइमर के दो, कोई बात नहीं, दो घंटा में सॉल्व करो पूरा पेपर करो करो लगभग दस मॉक ऐसे ही लगाओ, सबमिट करके लगाओ, ठीक है। तो पहले सबमिट करके लगाना दस मॉक, दस मॉक लगाने के बाद, और मॉक कहीं से भी लगा रहे हो कोई मैटर नहीं करती है। लेकिन एक बात याद रखना, मतलब मैं जो फॉलो किया हूँ, जैसे अड्डा का मॉक है तो अच्छा है आपका, स्मार्ट कीड़ा हो गया ये भी ठीक ठाक है, लेकिन उतना खास मुझे नहीं लगा। मतलब अड्डा जैसा, अड्डा बहुत बेस्ट ही है, बहुत अच्छा है अड्डा का मॉक आपको बहुत अच्छा होगा। ग्रेड अप का हो गया बहुत अच्छा होता है, एग्ज़ाम ओरिएंटेड टाइप होता है। और, और जैसे स्मार्ट कीड़ा है तो आपका मेंस लेवल बहुत ही बेकार होता है, मतलब prelims लेवल मतलब ठीक है, मतलब prelims के लिए ठीक है, मेंस के लिए कुछ अलग अलग उतना खास नहीं होता है, मतलब पेपर का लेवल मैच नहीं करेगा आपका मेंस के हिसाब से। तो स्मार्ट कीड़ा आप prelims के लिए दे सकते हैं, मेंस के लिए मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। मेंस के लिए आप ऑलिव बोर्ड ले सकते हैं, लेना चाहते हैं, नहीं तो आप अगर अड्डा फॉलो करें तो अड्डा ही फॉलो कीजिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप थर्टी या ट्वेंटी प्लस मिल रहा है आपको मॉक में तो आपको क्या करना है, पहले दस मॉक, दस या बीस मॉक आपको क्या करना है, सबमिट करके देना है। सबमिट करके देने के बाद सबको, सब मॉक को एनालाइज करो। एक मॉक को आप दो घंटा भी देते हो कोई बात नहीं, सौ क्वेश्चन दो घंटा सॉल्व करो, तीन घंटा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आराम से रिलैक्स होके सारे क्वेश्चन करना, इस मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश के लिए तो बस रीडिंग पे ध्यान देना हो जाएगा। तो बीस, अगर मान लो पंद्रह बीस मॉक देने के बाद आप रेल मॉक में बैठ सकते हो। फिर ले लो प्रैक्टिस मॉक के ले लो या स्मार्ट कीड़ा के ले लो, मतलब prelims का, और लेके उसको लगाना शुरू करो। देखना आपका हंड्रेड परसेंट आपका स्कोर इंक्रीज़ होगा। फिफ्टी प्लस भी जा रहा है तो आप क्रैक कर रहे हो, याद रखना। फिफ्टी प्लस भी मॉक में जा रहा है तो आपका prelims हंड्रेड परसेंट क्लियर है, अगर नॉर्थ ईस्ट के हो तो। तो फिफ्टी प्लस अगर मॉक में जा रहा है तो हंड्रेड परसेंट आप क्लियर कर रहे हो। तो ओके, thank you. अगर कोई और चाहिए तो ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं। Thank you so much.